नमस्कार मैं हूँ आसी सोरा आप देख रहे हैं एवाई अकैडमी फ्रेंट्स इस वीडियो हम लेकर आए हैं नाइंथ क्लास एंपी बोर्ड के जो टेनरल इंगलेस है उसका एर्थ लेशन आठमा अध्याय और इसका नाम है दा सेकेंड चांस दूतिये मौकाय दूतिये आउ तो यहां फ्रेंट्स आप देखते हैं कि यहां पर आप होंकी खेलते हुए कुछ बच्चे दिखाए दे रहे हैं और होंकी पर ही अधारत एक लेशन है तो चलिए इसकी शुरुगात करते हैं यहां फ्रेंट्स देखें एवीक एगो एक सबता है पहले जो नहीं चाही गही थी जिसे सोचा नहीं गया था एक घटना घटत हुई शुधीर वो प्लेट लेफ्ट आउट इन दा स्कूल्स होंकी टीम जो सुधीर जो इसकूल की होंकी टीम में खेला करता था थ्रिव अवे एक क्रशिल गोल उसने एक महत्कूल गोल को छोड़ दिया नॉट ओली डिड़ इस टीम लॉस ता मैच न केवल इससे उसकी टीम ने मैच को मैच हार गई इत आसो लॉस्ट दा कविटेट इंटर स्कूल ट्रॉफी बलकी अंतर बिद्यालेईन होने वाली ट्रॉफी भी उनकी हाँ से निकल गई जो अंतर बिद्यालेईन ट्रॉफी प्रतेश्ठेट ट्रॉफी थी उसको भी वहार गई एक बुरेश अपने में जी रहा था यानि कि शुधीर लगातार हारने के पशाद बुरे बुरेश अपने देख रहा था उसकी लाइफ एश्टार बिलकल अलग हो गई थी बलजी दे टफ वेल रेस्पेक्टेड जो बहुत ही सक्त और बहुत ही सम्मानित कोज थे हैड डिनाइड डिनेड इट इन्ट इन्ट देर हैट्स एक गुड होंकी प्लेयर मस्ट कनवर्ड दा हाफ चांस यहाँ पर उन्होंने कहा डिनेड डिनेड का जो साब्डिकर्थ होता है वो होता है सोर मचाना या चिलाना कोज है डिनेड चिलाए इट इन्ट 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 इर हैट्स उस पर एक गुड होंकी प्लेयर की एक अच्छा होंकी खिलाडी must convert the half chance half chance में convert कर सकता है मौके को कम से कम half chance में convert कर सकता है यायनि कि आधा CHANSE उसके पास होता है और यदि वो चाहे तो उस गोल को कर सकता है half chance आधा मौका सुधीर had missed a sitter तिएक शुधीर ने गोल छौभ दिया गोल करने का जो मौका था shitter means होता है, goal करने का मौका, उसको miss कर दिया, छोड़ दिया, it was a perfect lop from Rajveed, it was perfect lop from Rajveed, जो Rajveed लिए एक अच्छा आउसा था, आगे देखें, the team's back, the team's back, team के पीछे, having slapped through the defence, डिफेंस करने पर रच्छा करने पर फिसल जाने पर तबालवाज is an ideal scoring position जो बॉल थी वो एक उचित गोल करने की जगे पर थी not to angular वहाँ पर किसी तरह का कोई कोड नहीं था a gentle scoop by changing the body posture एक जो खिलाडी था उसने अपने स्रीरी को जो पोस्चर था उसको बदला और a crack to the net from a patted hitting position would have sealed the score और उसने बहुत ही बढ़े तरीके से kick mara और जो hitting position और उस इस्तिती में उसने hit किया और score को goal कर लिया यहनि कि जो ball थी उसको goal कर दिया आगी front से इसका जो relation है उससे आप देखें the goalkeeper had charged early जो goalkeeper था had charged early leaving the goal post not just undefend it goalkeeper रच्छा करने में असफल रहा but positively wide open and welcoming उसने जो gate थे वो पूर्टर से खोल दिये थे positively wide open काफी बिस्तार हो गया था and welcoming और goal मरने के लिए बहुत आसानी थी क्योंकि उसको goalkeeper काफी चखे थी goalkeeper के हां से निकालने के लिए in that single minute एक ही minute में the defense seemed to move almost in slow motion लेकिन उसी चण जो defense था जो रच्छाग था वो धीमा हो गया lazily the second slit passed giving Sudhir ample time to choose a scoring position बड़े धीरे से the second slit lazily the second slit passed giving Sudhir's ample time to choose the scoring position scoring position यानि कि जहां से goal किया जाना था उस इस्तिती को पाने के लिए Sudhir के पास में प्रचुर मौका था प्रचुर समय था जो वहां पर पहुचकर बहुत अच्छी तरह से उसको goal कर सकता था then for no apparent region उसके पास ऐसा कोई special कारण नहीं था he decided to use the reverse flick उसे निस्चे किया कि उल्टा उसमें flick मारा जाए for which he had earned a short of reputation और ताकि उसे काफी प्रतिष्था प्रतिष्था अर्जित करने के लिए उसने ball पर reverse flick उल्टा जटका मारने का प्रयास किया ताकि उसे प्रतिष्था में सके part of it was the desire to show off हलाकि यह उसकी इच्छा दिखावे की थी the show off का मला होता दिखावा करना desire रहाने इच्छा the other part was the challenge और जो दूसरा हैसा था वो काफी चुनोती भरा था the risk is rising the level of difficulty कटनाई का जो इस्तर था वो लगातार गंभीता को बढ़ा रहा था result प्रणाम यह हुआ the ball hit the board from the outside ball ने board को पाहर से hit किया a sure goal was wasted और rather thrown away एक जो निश्चित गोल था वो खराब हो गया और rather thrown away और ball जो थी वो दूर चली गई यानि कि जो goal था उसका होना cancel हो गया अब वो goal नहीं हो सकता था पूर तरह वेस्ट कर दिया गया था goal को अच्छा मौका था कि उस goal को ball को goal किया जा सकता था आगे यहां पर देखें the crowd bad for his blood यह देखकर जो भीड थी उसका खून खौलने लगा his teammates would gladly have strangled उसके जो teammates थे उस पर चलाए an angry bulgit और एक जो कुरुधत bulgit था ordered him to shit out the rest of the game और उसने आदेश दिया game से बाहर बैठने के लिए अराम करने के लिए for a week sudheer avoided the field एक सबता है तक जो sudheer है वह खिल के मैदान को टालता रहा his teammates would gather for practice उसके जो साथी थे वो अभ्यास के लिए वहाँ पर इखटे होते थे but he lacked the courage to go in their midst and face the hostility लेकिन उसके पास में इतना साहस नहीं था lacked कमला होता है खो जाना लेकिन उसके पास में इतना साहस नहीं था to go in their midst कि उनके बीच में जा सके and face the hostility और उनके जो शत्तृता है उनका जो ब्रोध है उसका सामना कर सके and contempt और उनकी जो निंदा का सामना कर सके contempt means होता है निंदा और hostility means होता है शत्तृता या ब्रोध that he felt he would be subjective to just how he मैं सूस कर रहा था Sudhir, why have you not been attending practice Sudhir, why are you not being able to do this? a voice interrupt एक आवाज आई his brooding वह सोच रहा था वह सोचता रहा I have not been well मेरा स्वास ठीक नहीं है ही मंबल वह बुद बुदाया Isn't that just an excuse for hiding after a disgraceful performance अपती नुरासा जनक परफॉरमेंस को छपाने के लिए यह एक अच्छा बहाना नहीं है It stung as it was meant to वह इस stung उसको ऐसा डंक सामार गया as it was meant to यह ही इसका भावार्त था I did not play badly मैं बुरा नहीं खेला Sudhir, Sudhir, Sudhir ने कहा with some show of spirit मखेल की भावना से खेला था At that moment उसी च्छन He hated Baljit and his cool He hated Baljit उसने वह Baljit से घ्रणा करने लगा and his cool और जो उसका जो धीमापन था Oh yes अरे हां, Baljit said softly Baljit ने बड़े ही आराम से कहा था You missed a sitter क्योंकि तुमने एक गोल छोड दिया था and as if that was not bad enough बलकि वह इतना बुरा नहीं था You have been having like a wimp तुम एक डर्पोंक की भात ही बिवार कर रहे हो ever since Wimp means होता है डर्पोंक Behaving कम लग होता है बिवार करना If you don't know यदि तुम नहीं जानते how to face up your mistakes अपनी गल्तियों को सामना कैसे करते हैं You should not venture into a game तो तुम्हें किसी भी खेल में सामिल नहीं होना चाहिए Any game किसी भी तरह के खेल में सामिल नहीं होना चाहिए Do you hear how they board at me? क्या तुमने देखा था? वो मुझे कैसे चड़ा रहे थे Board Board का जो मीनिंग होता है वो होता है चड़ाना Sudhir asked Sudhir ने पूँचा Unable to hide the torment in his voice उसकी आवाज में Torment का जो मीनिंग होता है कस्ट उसके जो कस्ट है उसकी आवाज में दिखाई दे रहा था कस्ट को अपनी आवाज से वो चिपाने में असमारते था Did you see them laugh? क्या तुमने उसे हंसते वे देखा? You deserve it तुम इसलायक हो Baljit said कामली Baljit ने संदी गुर्वक कहा Even one makes mistakes हर कोई गलतियां करता है Even terrible mistakes are excusable बड़े से बड़े भैनक से भैनक गलतियां माफ करने लायक होती है If you learn from them यदि तुम उनसे कुछ सीखते हो But what lesson have you drawn apart from the one in self pity? लेकिन तुमने खुद के प्रतिया के सिवाए कौन सरी चीज को सीखा है कौन से क्या सीखा है यहां पर देखें Lesson have you drawn apart from the one in self pity? तुमने तुमने खुद की दयावलता के प्रति और कुछ नहीं सिखा How will you teach yourself not to repeat that mistake? तुमने तुमने खुद को कैसे सिखाओगे not to repeat that mistake ताकि तुम उस गलती को दुबारा से ना दोहराओ not by avoiding play ना कि तुमने खेल बंद करना चाहिए खेल को टालना चाहिए but by going into it with a determination not to repeat it तुमने दुर्ण नश्य के साथ इसमें साविल होना चाहिए ना कि इसको दुबारा से पुर्णावृति करने चाहिए now enough of all this अब बहुत हुआ go to the field मैदान में जाओ and be ready to play और खेलने के लिए तयार हो जाओ आगे हां पर देखिए impervious to सुधीर से despair सुधीर की निरासा प्रबल थी impervious का मलब होता है प्रबल होना बलजीत टरनेट अबे बलजीत दूर गया सुधीर slowly made his way to the changing room सुधीर ने अपना जो room है उसको बदलने का धीरे धीरे बदलने के लिए तयार हुआ surprisingly लेकिन अचानक his teammates were welcoming उसके जो साथी थे वो वहां पर आ रहे थे Hi man, nice to see you emerge from exile वनवास के बाद तुमसे मिलकर खुशी हुई नवीन the captain said बलजीत appeared again बलजीत दुबारा दिखा achieving them to get ready before the game जो इसको दुबारा से गेम में तयार होने के लिए मनाने के लिए आया था Give it your best तुम अपना अच्छा प्रदर्शन करो boys, बच्चोई He said as usual उसने कहा जैसा वो कहा करता था Almost as an afterthought Almost as an afterthought He added उसने जोड़ा Sudhir, you will be playing right in today तुम आज दाएं तरफ खेलोगे I have been shifted because now he thinks मुझे वहां पर shift किया गया क्योंकि अब वह सोचते थे I am just not good enough क्योंकि मैं प्रयापत अच्छा नहीं रहा थोड़ सुधीर Sadly Sudhir ने बुरा मानते हुए सोचा I guess I deserve it मैंने महसूस किया मैं इसी लायक हूं Deserve का मलब होता है लायक होना The game began खेल स्टार्ट हुआ The opposing team was good जो पिपक्षी जो टीम थी वह अच्छी थी and the first half of the game moved fast और उसने जो आधा गेम था वह बहुत तेजी से खेला था The team attacked again and again जो उनकी टीम थी वह बार बार आक्रमन कर रहे थी Displayed good tripping and executed excellent passes उसने जितने भी पास किये थे पास कर रहे थे गेन को वह बहुत ही अच्छे थे Dribling का मलब होता है उच्छालना गेन को But when it come to a scoring opportunity लेकर जब भी गोल करने का उसरा था Players from both sides become hesitant तो दोनों ही टीम के जो प्लेयर्स थे वह घबरा जाते Almost nervous और सोच में पढ़ जाते Baljeet noted this thoughtfully Baljeet इसको बड़े ध्यान पूरवक देख रहा था He particularly watched Sudhir उसने केवल बेक्दी का तोर पर Sudhir की तरफ देखा The boy was playing with a finacy जो लड़का बहुत ही अच्छी तरीके से खेल रहा था Finacy का जो मीनिंग होता है वो होता है चलाकी जो बड़ी ही चलाकी से खेल रहा था He had never before displayed जैसा वो पहले कभी खेलती हुए नहीं देखा गया था आगे friends देखें Sudhir's teammates thumbed his back Sudhir ने Sudhir's की जो teammates थे उन्होंने उसकी पेर थप थपाई Baljit shouted his approval Baljit उसकी उपलदी में चलाया and encouragement और प्रोथ सहन दिया Life regained its former healthy shape for Sudhir जीवन पुना से lot आया था Sudhir के लिए जैसा वो पहले खेलता था तक game gathered pace खेल गती पकड़ रहा था pace का मलब होता गती gather means होना पकड़ना Sudhir's teams score another goal Sudhir की team ने दूसरा goal भी किया this time it was from a penalty corner और ऐसे penalty corner से किया गया था but the real icing came in the dying minutes of the game लेकिन वास्तविक अनंद तब आया game में with the third goal जब third goal हुआ it was Sudhir वह Sudhir ही था who scored again जिसने दूबार से goal किया था he managed a solo run down the flank and dribbling past the defense was half turned away from the goal it was not a scoring chance हालकि यह goal करने का मौकार नहीं था but backed with his renewed confidence लेकिन he was unstoppable उसका जो आत्म विस्वास था वो पुनाह लौट आया था इसलिए उसको रोक पाना बड़ा मुश्किल था renewed confidence का मुल्द होता है पुनाह से आत्म विस्वास आ जाना scooping the ball with a reverse flick वसने ulti flick से गेंद को चाला he had the opposition wooden on their feet वसने बड़ी तेजी से अपने पर their feet अपने परों से प्रिहार किया watching helplessly at the ball swung into the goal post और जो खिलाडे थे वो केवल गेंद को गोल होते हुए देखते रह गया Sudhir looked across at his coach and granite Sudhir ने coach की तरफ देखा and granite और मुस्कराया Baljit shoo his head Baljit ने शर पकड़ा in a you will not improve तुम कभी नहीं शुदरोगे gesture ऐसा बोला but he also had a big smile on his face लेकर उसकी चहरे में एक मुस्कान थी this was the half chance यह आधा मुका था that Baljit kept talking about कि Baljit बात करता हुआ उसके बारे में that and Sudhir had scored by using the same difficult maneuver कि उसी कठनाईयों में Sudhir ने आगे बढ़कर गोल किया and had led him to miss a shitter in the last match और जो last match उसने खो दिया था that had led him और उसने आज ने तत्यों किया to miss a shitter in the last match जो last match खोया था उसकी जगे पर आज उसने सफलता दिलाई they won the match 3-0 वो 3-0 से match को जीत गए for Sudhir Sudhir के लिए what mattered most सबसे महत्मून था was that he was back where he belonged वह जिस इस्तान में था पुनाव अपस लोटाया on the field खेल के मैदान में and he was the happiest person और वह सबसे खुशनुमा बेकती था तो यह फ्रेंट साब देखते हैं कि यह एक relation है इसके जो कुछ meaning है बहुत ही छोटे-छोटे हैं लेकर बड़े अजीब से हैं उनको आप पर लिख लें और हलाकि जो भी meanings हैं उनको मैंने आपको बताया है फिर भी आपको ऐसा लगता है कि कोई meanings हमको समझ में नहीं आया तो आप हमें comment करके